हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? जैसे कि आप सब देख सकते हैं सुबह सुबह का समय है, मेरे हस्बैंड जा चुके हैं, उसके बाद मैंने अपना घर का काम कर रही हूँ। ये मैंने अपना बेड साफ़ सुथरा कर दिया है। यहाँ मैंने जो है, मैं दिखाती हूँ, यहाँ मैंने अपने सोफ़े लगा दिए हैं, अपना सामान सारा सेट करके रख दिया, कबर्ड साफ़ कर दिया है। अब जो है मैं किचन साफ़ करने लगी हूँ। जैसे कि मैं आपको दिखाती हूँ, किचन की हालत बहुत बुरी हो रखी है। अब जो है मैं किचन साफ़ करने जा रही हूँ। हालत देखो, अभी मैं नहाऊंगी, कपड़े धोने हैं मेरे को आज फिर से, क्योंकि मेरे हस्बैंड जो है मेडिकल लाइन में है, तो वो जो है कपड़े हर दूसरे दिन या हर रोज़ उनका बस चले तो गर्मी में तो दिन में दो बार तो चेंज कर ही लेते हैं, सुबह पहन के जाते हैं, शाम को एक बार फिर। तो अभी मैं किचन पहले साफ़ करूँगी, किचन साफ़ करके साफ़ सफाई झाड़ू पोछा करके उसके बाद मैं कपड़े धोऊँगी, फिर मैं आपको मिलती हूँ। मैं किचन की हालत दिखा दूँ ज़रा मैं कि कितनी बुरी हालत हो रखी है। अभी बस हस्बैंड अभी गए हैं, इसीलिए आटा भी खुला रखा है मैंने। ये मैंने अपने लिए आटा रखा है, मैं काम वाम करके फिर अपने लिए बनाऊंगी। ये भी रखा है, ये सब अभी साफ़ सफाई करके किचन साफ़ करके फिर मैं आपको मिलती हूँ। ओके, वेट कीजिएगा जब तक के लिए। ओके,
तब तक मैं यहाँ पे अपने बर्तन धो रही हूँ। बर्तन मैं फटाफट धो लूँगी। मैंने इसको फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है ताकि आप लोगों को दिक्कत ना आए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लंबी video हो गई थी इसीलिए। तब तक जैसे कि आप आगे देखेंगे, मैंने अपनी मशीन भी लगा दी थी भरने के लिए, भर गई थी मैंने मशीन जो है, पानी भर दिया था, कपड़े भी डाल दिए थे उसमें, डिटर्जेंट मतलब जो भी सर्फ साबुन जो भी <laughs> लिक्विड वगैरह लगता है सब डाल दिया था मैंने। तब तक मैं वहाँ पे मेरे हस्बैंड का फ़ोन आ गया कि कपड़े धोने की ज़रूरत नहीं है, मैं आके खुद लगाऊंगा मशीन, आपको कपड़े धोने की ज़रूरत <laughs> नहीं है, क्योंकि वहाँ दिक्कत हो जाती, कह रहे हैं कि फिर तबीयत तबीयत ख़राब हो जाएगी, इसी वजह से तुम मत करना, मैं आऊँगा तो मैं करूँगा। जैसे कि आप देख रहे हैं, बाकी ये मैंने किचन साफ़ कर दिया है, ठीक है। मेरे को किचन बहुत दिक्कत होती है, मैं जिस समय यूज़ करती हूँ उसे बंद बंद करके रख देती हूँ, साफ़ करके एकदम, मुझे सुथरा साफ़ सुथरा चाहिए होता है। ये देखिए, जैसे कि आप देख रहे हैं, मशीन मैंने लगा दी थी। तब तक हस्बैंड का फ़ोन आ गया था कि मशीन लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं आऊँगा शाम को तो मैं खुद ही करूँगा, तुम्हें करने की ज़रूरत नहीं है। ये मैं किचन दिखा रही हूँ अपना, किचन मैंने साफ़ कर दिया है पूरा, आप देख सकते हैं चिकना एकदम, दिक्कत ही नहीं है बिल्कुल भी। ये मैंने मशीन देखो पूरी लगा रखी है।
चलिए, अब मैं आपको काम कुम कर लूँ, फिर मिलती हूँ। कपड़े धो लूँ मैं, साफ़ सफ़ाई कर लूँ, उसके बाद मैं आप लोगों को मिलती हूँ। उसके बाद आप लोगों को क्या मिलती हूँ, उसके बाद सीधा मैं शाम को मिलती हूँ आपको डिनर के टाइम पे। डिनर दिखाऊँगी मैं आपको क्या मैंने क्या डिनर बनाया। अगर बीच में अगर हो सके तो शायद मैं अपना कपड़े धो रही हूँ तो शॉर्ट वॉर्ट ले सकूँ, बाकी नहीं तो मैं आपको dinnertime में। ओके बाय। चटनी बना रही हूँ, थोड़ा मैंने धनिया लिया है, थोड़ी मैंने लाल साबुत मिर्ची, थोड़ा लहसुन और चार पांच टमाटर लिए मैंने। ज़्यादा कुछ नहीं डालूँगी, नमक डालूँगी और और कुछ भी नहीं। ये मेरी चटनी बनके तैयार हो जाएगी। चलिए मिलती मैं आपको चटनी बनाने के बाद।
ये मेरी चटनी बनके तैयार है <laughs> और बहुत टेस्टी बनी थी। मेरे हस्बैंड तो कह रहे हैं जैसे नॉनवेज वगैरह हम कुछ बनाते हैं ना, पकौड़े टाइप के, जैसे फ़िश पकौड़ा, चिकन चिकन टिक्का जैसे कुछ भी होता है, उनके साथ खाने के लिए बहुत टेस्टी है ये, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी। आज मैं बना बना सॉरी आज मैं बनाने वाली हूँ उत्तराखंड की फ़ेमस दाल, ठीक है, आप लोग देखिएगा आगे।
आ जाओ यहाँ video में।
कहाँ निकलो यहाँ से।
अरे आओ ना, आ जाओ, शर्मा क्यों रहे हो?
अरे जाओ, मत परेशान करो यार।
चलो ये तो आएंगे नहीं, हम video बनाते हैं पहाड़ी दाल, मतलब अंकुर के घर की दाल।
मुंह बंद करना।
अंकुर के घर वाले सारे गढ़वाली है, अंकुर के घर वाले, तो हम वही उत्तराखंड की फेमस दाल बनाने वाले हैं, ठीक है? ओके अंकुर, यूपी की नहीं आती, यूपी का बनाया तो था मैंने निमोना।
यूपी की बना लो। यूपी वाले हो तुम, यूपी की बनाओ।
नहीं, तुम उत्तराखंड के हो, उत्तराखंड की बनाएंगे।
यूपी वालों यूपी की बनाओ।
यूपी नहीं, उत्तराखंड, उत्तरा उत्तरा।
यूपी वालों की बनाओ। टूथपिक है, टूथपिक अभी मत कर वॉइस ओवर, पीछे मशीन चल
क्या करने वाले हो टूथपिक से आज?
रही। ये खाऊंगा सलाद।
सलाद खाओ। चलो ठीक है, हम बनाने वाले हैं अंकुर की दाल, मतलब उत्तराखंड की दाल।
ये उत्तराखंड की फ़ेमस दाल है। इसमें जो है कुछ नहीं होता है, जो मलका की दाल होती है उसे फ्राई करके मतलब पहले से तड़का लगा के तब बनाया जाता है और उसमें थो जो है थोड़ा सोयाबीन मिलाया जाता है। तो मैं सबसे पहले सोयाबीन मैंने बॉईल करके, बॉईल क्या करी थी, भिगा के रख दी थी। सारा पानी अच्छे से निकालने के बाद अच्छे से मतलब कुछ भी नहीं रुकना चाहिए, उसे दो तीन पानी से साफ़ कर दें ताकि उसकी जो हल्की सी सोयाबीन की स्मेल होती है वो भी निकल जाए। फिर जो है सॉरी सोयाबीन को जो अच्छे से फ्राई कर लेना है आपको। उस तब तक मैंने यहाँ पे मीनवाइल चावल भी चढ़ा दिए थे अपने, क्योंकि दाल के साथ चावल ही अच्छे लगते हैं। उसके बाद मैं तड़के की प्रिपरेशन कर रही हूँ। तड़के के लिए मैंने प्याज, अदरक, हरी मिर्ची, हरी मिर्ची आप ऐसे स्लिट करके ले सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ज़रूरी नहीं है बारीक बारीक काटे। और लहसुन लिया है मैंने, लहसुन थोड़ा ज़्यादा होगा तो अच्छा होगा, मेरे पे थोड़े थे, ख़त्म हो गए थे।
और मैंने कुछ नहीं लिया, ज़ीरा और लाल मिर्च, साबुत मिर्च का मैं तड़का लगाऊँगी। और ये मैंने न्यूट्री जो है फ्राई करके रखी हुई थी। अब देखिए आप तड़का में लगा रही हूँ, बहुत सिंपल है और कुछ नहीं है इसमें, फटाफट बन जाती है। एक दो प्रेशर, मलका की दाल प्रेशर में ही बन जाती है, एक दो प्रेशर लगा हो जाता है। ये मैंने ज़ीरा और लाल साबुत मिर्ची डाल दी, फिर मैंने अदरक डाली, हरी मिर्ची, लहसुन और प्याज, सारा कुछ एक साथ डाल के मैं अच्छे से इन्हें जो है फ्राई कर लूँगी, भून लूँगी जब तक जो है प्याज लाल नहीं हो जाती है। मैं सारे मसाले में नमक डाल देती हूँ। आप कहेंगे मैं हम जो भी video देखते हैं नमक नहीं डालती, पर मैं नमक डालती हूँ। आज मैंने बता दिया आपको क्योंकि मैं खुद video देख रही थी, मेरे हस्बैंड देख रहे थे, कह रहे थे नमक बोलती क्यों नहीं हो, तो इसीलिए मैंने नमक बोला। नमक मैं पहले <laughs> ये देखिए मैंने दिखा भी दिया, नमक मैंने डाल दिया है, दो चम्मच के करीब मैंने नमक डाला है। फिर मैंने यहाँ पे तीन टमाटर, आजकल जो है देसी टमाटर आ रहे हैं, बहुत अच्छे होते हैं, जूसी होते हैं, खट हल्के खट्टे भी होते हैं, तो अच्छे होते हैं। तो तीन टमाटर मैंने डाल दिए। यहाँ मेरे चावल बन रहे हैं, बॉईल आ गया तो मैं इसे एक बार चला के सिम कर दूँगी ताकि दिक्कत ना आए। ये मेरे मसाले, मसाले में कुछ नहीं है, नमक, ओह सॉरी, धनिया पाउडर, मिर्ची, हल्दी और थोड़ा सा जो है हमारे पास राजेश मसाला आता है वो डाला है मैंने। ये मैं अपने हाथ से ही video बना रही थी इसलिए थोड़ा ऊपर नीचे है, वरना मेरे हस्बैंड होते हैं तो दिक्कत नहीं होती। वो उन्होंने कपड़े लगा रखे, मैं अभी आपको दिखाऊंगी। ये मैं अपने हाथ से कैमरा, एक हाथ में कैमरा, एक हाथ में दाल, एक हाथ में पानी, सब करके वो मैं थोड़ा मोड़ा ऐसी कर रही हूँ, तो थोड़ी इशू हो तो <laughs> थोड़ा इग्नोर करना। <laughs> चलिए हम आगे बढ़ते हैं। ये मैंने दाल अच्छे से भून ली है, इसमें मैं पानी ऐड करूँगी। पानी आपको जितना गाढ़ा चाहिए उतना, क्योंकि पानी जो है, हाँ सॉरी <laughs> न्यूट्री डाल के तब पानी ऐड करूँगी। न्यूट्री मैंने एक्स्ट्रा करी थी, मेरे हस्बैंड कह रहे थे मैं थोड़ा फ्राई करके चाट मसाले के साथ खाऊंगा, पर उन्होंने खाई नहीं है। तो ये जैसे कि आपने देखा था वो टूथपिक ले रहे थे, तो यही खाने के लिए ले रहे थे, और उन्होंने कहा कि ये बाद में खाऊंगा, पहले मैं कपड़े लगा देता हूँ, तो इसलिए उन्होंने खाई नहीं। तो मैंने ये उठा के रख दी थी कि भाई आलू न्यूट्री बना लूँगी, तुमने तो वो कह रहे मैं अब मैंने नहीं खानी, ठंडी हो गई है, आलू न्यूट्री बना लूँगी, कोई बात नहीं है। ये जो है मैंने दाल, दाल में पानी ऐड कर दिया। आपको जितना पतला चाहिए उस हिसाब से आप पानी ऐड कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये मैंने अपना जो है दाल चढ़ा दी है। ये मैंने धनिया काट के कलछी में रख दिया था ताकि बाद में दिक्कत ना आए। ये मेरे चावल बन गए हैं। ये मेरे हस्बैंड ने मशीन लगा दी है, वो दिखा रहे हैं मेरी टी शर्ट जो फट गई है। फटी भी क्या, उन्होंने बोला कपड़े तो धोने हैं मैंने, मैं यही पहन लेता हूँ और क्या ख़राब थोड़ा ना होनी है। तो मैंने कहा चलो ठीक है पहन लो। तो उन्होंने मशीन लगा रखी है और कपड़े धो रहे हैं। मतलब मेरे हस्बैंड कोऑपरेटिव है, मदद कर देते हैं आराम से, उनको कोई दिक्कत नहीं होती है यहाँ नहीं ये तू है, तू औरत है तो तू ही करेगी, या मैं आदमी हूँ तो मैं ये नहीं करूँगा।
ठीक है ना, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये है मेरी दाल बन के तैयार है। इतनी टेस्टी बनी थी। पहले मेरे हस्बैंड कहते पता नहीं क्या क्या खिलाती रहती है मेरे को मेरे को नहीं पसंद है, ये है वो है। और जब मैंने उनको दिया ना, उन्होंने पूरी प्लेट सफ़ा चट कर दी। जितनी मैं प्लेट में भी खाना निकालूँगी ना उनके लिए, वो पूरा खाना उन्होंने खा लिया था, वरना वो इतना खाते नहीं है कभी भी, लेकिन उन्होंने पूरा खा लिया था। ये मेरा सैलेड है, चटनी है, दाल है, सब चावल है, सब कुछ बन के तैयार है। ये इतना खाते नहीं है जितना मैं निकाल रही हूँ खाना, इतना कभी नहीं खाते हैं, पर उन्हें दाल इतनी टेस्टी लगी थी कि कह रहे थे कि वाह क्या दाल बनाई है, बहुत टेस्टी बनी थी दाल। लेकिन आप लोग ट्राई कीजिएगा तो प्लीज़ मेरे को कमेंट करके बताइएगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है चैनल को, सॉरी, अगर आप लोगों को video पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट video में। Bye guys, love you all.